ढ द ह की पहचान। बच्चों, आज हम तीन नए अक्षर सीखने जा रहे हैं। ये तीन अक्षर हैं ढ, द और ह। चलो ढ से शुरू करते हैं। इसे ढ कहा जाता है। अब आइए उन शब्दों को देखें जो ढ से शुरू होते हैं। ढ से ढक्कन, ढ से ढलान, ढ से ढोलक। अब दूसरा अक्षर है द। द ऐसे लिखते हैं। अब द से शुरू होने वाले शब्दों को लिखें। द से दवात, द से दवा, द से दीपक। अब देखते हैं कि ह अक्षर से कौन से शब्द बनते हैं। ह को इस तरह लिखते हैं। ह से हाथ, ह से हरा, ह से हाथी। अब एक खेल खेलते हैं। इस खेल में मैं आपको एक अक्षर बताऊंगी। आपको बोर्ड पर लिखे शब्दों में से उस अक्षर को ढूंढना है। शब्द है पहाड़, वाहन, देह। आपको ह अक्षर खोजना है। रेवा, इन शब्दों में से ह अक्षर पहचानो और उस पर गोल आकार बनाओ। Teacher, ये ह है। ये भी ह है और आखिरी अक्षर भी ह है। शाबाश रेवा। अब बच्चों, मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाऊंगी। आपको उन चित्रों को देखकर उस चित्र के नाम के पहले अक्षर को पहचानना है। चित्रों को देखो। Teacher, ये अक्षर द है। द दाल, द दरवाजा, द दांत, द दवाई। बहुत अच्छा मिताली। अब मैं बोर्ड पर कुछ गुब्बारे बनाऊंगी। उन पर अक्षर भी होंगे। मैं जिस अक्षर का नाम लूंगी, आपको उस अक्षर को गुब्बारे में ढूंढकर उसी गुब्बारे में रंग भरना है। साची, आप आ जाओ। आपको ढ अक्षर ढूंढना है। जी Teacher.
अच्छा किया साची। अब सारे बच्चे इन तीन अक्षरों को अपनी किताब में लिखेंगे और उनके सामने उस अक्षर से शुरू होने वाले शब्द की एक तस्वीर बनाएँगे। मैंने बनाई है वैसे ही। अब आपको भी अपनी किताब में इस तरह ही लिखना है। चलिए शुरू करते हैं।